Good morning to everyone. तो आप लोग कैसे हैं? आई होप कि आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे। तो आज हम आप लोगों के लिए लेकर आए हैं क्लास ट्वेल्थ का सेकंड चैप्टर सॉल्यूशन का लेक्चर नंबर नाइन, जिसके अंदर की आप पढ़ेंगे हमसे ideal and non ideal solution के बारे में। तो देखो, IDEAL और NON IDEAL SOLUTION क्या है, इसको समझने से पहले एक छोटा सा हम आपको एग्जाम्पल देना चाहेंगे। जैसे मान लो आप किसी न किसी स्कूल या फिर किसी न किसी कॉलेज में पढ़ रहे हो, तो उस स्कूल और कॉलेज के द्वारा बनाया गया एक सिस्टम है उस स्कूल के अंदर में, उस कॉलेज के अंदर में, कि ये बच्चा इस क्लास में पढ़ेगा और अगर पढ़ना है तो ऐसी स्थिति में जो मॉनिटर है, मॉनिटर उसके अकॉर्डिंग चलना होगा, निकलना होगा, है ना। जो भी छुट्टियाँ लेनी होंगी वो प्रिंसिपल को आपको इन्फॉर्म करना होगा, एप्लीकेशन देना होगा, और एक मैनेजमेंट के द्वारा सिस्टम बनाया गया है और जो बच्चे उस सिस्टम को फॉलो करते हैं उनको क्या कहा जाता है, IDEAL स्टूडेंट कहा जाता है। और कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जो उस सिस्टम को इग्नोर करते हैं, अंडर एस्टिमेट कर देते हैं, तो ऐसी स्थिति में हम उसे क्या कहते हैं, NON IDEAL स्टूडेंट कहते हैं। तो सेम यहाँ भी वही है, एकदम सिमिलर कंसेप्ट है। क्या कंसेप्ट है सिमिलर, कि हमने आपको एक लॉ पढ़ाया था जिसका नाम था RAULT LAW, याद होगा लेक्चर नंबर एट के अंदर में वेपर प्रेशर के बारे में, और नहीं तो आप जाने ऐसे भी हम रिवाइज करवा देते हैं कि RAULT LAW होता क्या है। देखो RAULT LAW क्या होता है, RAULT LAW होता है कि अगर मान लो टू और मोर देन टू कंपोनेंट्स है, अगर एक ऐसा सॉल्यूशन तैयार किए हो जिसके अंदर की दो या दो से ज़्यादा कंपोनेंट का वो मिक्सचर है, होमोजीनियस मिक्सचर है, लेकिन तो कह रहा है कि <coughs> उसके अंदर जो पार्शियल प्रेशर होते हैं कंपोनेंट का वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है मोल फ्रैक्शन के। आ, याद है ना हमने क्या कहा था कि the partial pressure of each component is directly proportional to the mole fraction of each component. उस कंपोनेंट, उस सॉल्यूशन के अंदर जो भी कंपोनेंट है उस कंपोनेंट का जो पार्शियल प्रेशर होता है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है मोल फ्रैक्शन के। अब ये RAULT LAW, ये जो कंसेप्ट है, इसको जो भी, जो भी सॉल्यूशन फॉलो करता है उसको हम लोग IDEAL SOLUTION कहते हैं, और जो इस लॉ को फॉलो नहीं करता हम उसको NON IDEAL SOLUTION कहते हैं। जैसे एज ए एग्जाम्पल मान लो हम यहां एक ले लेते हैं सॉल्यूट, ठीक है, ध्यान से समझो इसको। हम यहां एक सॉल्यूट ले लिए, ये कैसा टाइप है बाबू, मान लो ये बी टाइप है, ऐसे बी टाइप है, ठीक है, और एक यहां ले लिए सॉल्वेंट, ठीक है, एकदम एक एक पार्ट को ठीक से समझो, बिल्कुल समझ आ जाएगा।
अब ये क्या है, ए टाइप है। अब ये दोनों को, ये सॉल्यूट हो गया और वो सॉल्वेंट, मान लो ए और बी इस तरीके से। अब हमने एक ना यहाँ सॉल्यूशन तैयार किया, ठीक है। तो अब इसमें तो दोनों सब्सटेंस हैं, इसके अंदर तो दोनों ही चीज हैं, दोनों के मॉलिक्यूल्स होंगे, किसके किसके, ए के भी होंगे और बी के भी होंगे, ठीक है। मान लो ए बी ए बी और ए इस तरीके से है, दोनों के ही मॉलिक्यूल है। तो यहाँ जो प्रेशर है वो पी नॉट ए होगा, चूंकि हम बताया था कि पी नॉट ए का मतलब क्या हो रहा है कि नथिंग बट नथिंग मतलब सिवाय ए के और कोई नहीं है। चूंकि पी बी लिखे हैं तो इसलिए हम लोग यहाँ पी बी लिख देंगे, बी है तो इसलिए पी बी लिख देंगे, ठीक है। यहाँ का प्रेशर पी है, पी बी का मतलब क्या हो रहा है, प्योर सब्सटेंस है ना, अभी वो बिल्कुल प्योर है, मतलब pressure of only B, B का केवल प्रेशर है। और यहाँ हो जाएगा पी नॉट ए, यहाँ भी ये प्योर फॉर्म में है, ठीक है, कोई दिक्कत। लेकिन यहाँ वो चीज़ नहीं है, यहाँ दोनों को मिला दिया गया है। तो मिला देने पर हमने क्या बताया कि कैसे निकालते हैं, कैसे प्रेशर निकाला जाता है, तो हम बताए थे। तो जब मिला दोगे तो मिक्स कर दोगे तो उसका प्रेशर क्या हो जाएगा बाबू बताओ। तो हम बोले थे ना कि P A is equal to क्या हो जाएगा, पी नॉट ए इंटू क्या एक्स ए, है ना। एक्स ए क्या था, मोल फ्रैक्शन, मोल फ्रैक्शन। और वहां P V is equal to क्या हो जाएगा, पी नॉट बी इंटू क्या एक्स बी। और टोटल प्रेशर क्या होता था याद है, रॉल्ट लॉ भी अभी कंसेप्ट रॉल्ट लॉ को ही चला रहे हैं हम। पी टी को, पी टोटल क्या हो जाता था बाबू बताओ, P naught A X A plus P naught B X B, total pressure इतना के इक्वल होता था। अब कह रहा है कि जो इस लॉ को फॉलो कर देगा वो हो जाएगा IDEAL, और जो इसको फॉलो नहीं करेगा वो हो जाएगा NON IDEAL। तो ये IDEAL और NON IDEAL का कंसेप्ट क्या चक्कर है, देखो जैसे मान लो कि तुम 20 ग्राम सॉल्यूट है और <clears throat> 40 ग्राम सॉल्वेंट, ये दोनों को मिला दो, तो मिला देने पर 60 ग्राम आएगा। तो ये कैलकुलेटेड है, रटा रटाया चीज़ है, हम लोग हमेशा से ऐसे ही बनाते रहे आ रहे हैं कि 20 ग्राम 40 ग्राम तो 60 ग्राम, 30 ग्राम 80 ग्राम 110 ग्राम, मतलब ऐड कर दिए और उतना आ गया, हम लोग मान लिए कि वो IDEAL है। तो हम लोग ऐसा कंसिडर करते हैं, हम लोग ऐसा बनाते हैं, ये रटा रटाया चीज़ है, ये कोई ज़रूरी नहीं है कि सारे का कंसंट्रेशन जो आप बना रहे हैं वो बिल्कुल इसी टर्म्स में है। हाँ, हम लोग मान लेते हैं कि हम लोग IDEAL का बना रहे हैं, इस कारण से उसको सेम टू सेम वैसे ही ऐड करके और लिख दिया करते हैं। लेकिन ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है, कभी हो सकता है कि उससे कम जाए और कभी ऐसा भी हो कि उससे ज़्यादा भी हो सकता है।
तो जो अगर वाकई में 120 ग्राम ऐड करने पर सॉल्यूट और सॉल्वेंट के मास को, सॉल्यूट और सॉल्वेंट के प्रेशर को, मतलब जितना ऐड कर रहे हैं सॉल्यूट और सॉल्वेंट को ऐड करने पर एडजैक्ट उतना ही आ रहा है जितना कि टोटल आना चाहिए, तो ये RAULT LAW को फॉलो कर रहा है। लेकिन उससे कमता भी है, हम लोग बनाते नहीं हैं वो बात अलग है, कमता भी है और ज़्यादा भी हो जाता है, ठीक है। लेकिन कब ज़्यादा होगा, कम कब होगा और क्यों कम और ज़्यादा होता है, ये हम लोग देखते हैं। सबसे पहले हम एक नॉर्मल सा ग्राफ बना लें, ग्राफ के माध्यम से समझते हैं, ठीक है। अब देखो हम बता रहे हैं, ये हमारे सामने है ग्राफ, ठीक है, कोई दिक्कत? ये लाइन जो है ना वो प्रेशर को रिप्रेजेंट करेगा, कोई प्रॉब्लम? बिल्कुल नहीं। और ये जो हमारा लाइन रहेगा एक्सिस, वो हमारा मोल फ्रैक्शन को रिप्रेजेंट करेगा, ठीक से समझिएगा एकदम, बिल्कुल कोई मीनिंग मिस्टेक नहीं, इज दैट ओके। अब देखो ये मोल फ्रैक्शन यहाँ से चल रहा है, ठीक है, तो एक्स ए की बात करें तो एक्स ए यहाँ पर कितना होगा, तो अभी तो पॉइंट से शुरू हो रहा है, तो एक्स ए यहाँ पर कितना होगा, तो एक्स ए ये तो चल ही रहा है, चल रहा है, धीरे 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 बढ़ रहा है, तो एक्स ए यहाँ पर होगा जीरो और यहाँ मिल जाएगा एक्स ए कितना वन, क्योंकि मोल फ्रैक्शन की मैक्सिमम वैल्यू कितनी होती है, वन होती है, तो प्योर सब्सटेंस रहेगा तो यहाँ बिल्कुल वन हो जाएगी, इज दैट ओके। चलो अब आते हैं एक चीज एक्स, तो यहाँ एक्स बी कितनी होगी, यही चीज सोच के देखो, तो एक्स बी तो यहाँ, यहाँ से मान लो ये उठता हुआ चला आ रहा है, ठीक है। अब मोल फ्रैक्शन सेकंड की मान लो बी की मान लेते हैं यहाँ, और यहाँ से मोल फ्रैक्शन जो है ना, तो यहाँ एक्स बी बराबर कितना हो जाएगा जीरो, क्योंकि यहाँ से तो मोल फ्रैक्शन इसकी शुरू ही हो रही है, तो यहाँ मोल फ्रैक्शन स्टार्ट होते होते मान लो कि चलो इस पॉइंट पे आ गया, इज दैट ओके, कोई दिक्कत? पी प्रेशर पर इतना आया ऐसे, तो यहाँ एक्स बी बराबर कितना आ जाएगा वन, ठीक है। मोल फ्रैक्शन यहाँ से सॉल्यूट का निकला, यहाँ गया तो यहाँ मैक्सिमम मिलेगा और यहाँ इसका मैक्सिमम मिलेगा, ठीक है। तो ये जो है ये पी वन प्रेशर <clears throat> यहाँ जो है एक्स ए का चल रहा है, ठीक है, तो यहाँ हो जाएगा किसका बताओ, पी नॉट ए का प्रेशर, यहाँ किसका हो जाएगा पी नॉट ए का प्रेशर। लेकिन जब ये प्योर रहेगा तब पी नॉट यूज करेंगे, और जब अगर मिक्स्ड है मतलब उसमें सॉल्यूट भी है और सॉल्वेंट भी है, तब क्या लग जाएगा पी ए। ऐसे ही यहाँ पर क्या हो जाएगा बाबू P B, is that okay. और टोटल प्रेशर क्या आएगा यहाँ, तो टोटल प्रेशर आ गया ये चीज, ये पूरा, ठीक है। तो ये किसका है बताओ, ये है पी ए, और ये किसका लाइन आएगा, तो P naught A into X A, और ये हमारा हो जाएगा पी बी, यहाँ ऐसे लिख देते हैं, तो P naught B into X B, और ये हो जाएगा हमारा इसका P T is equal to P naught A into X A plus P naught B into X B. अब देखो जो इसको फॉलो कर देगा, जो गैस इस चीज को फॉलो कर देगा, जो इसको ट्रेस करेगा इस लाइन को, बिल्कुल इसी लाइन को जैसा हमने बनाया है, उसको हम लोग IDEAL SOLUTION मान लेंगे, ठीक है। जो इसको फॉलो कर लेगा उसको हम लोग IDEAL SOLUTION मान लेंगे, ठीक है। और इस समय जो डेल एच होता है वो बिल्कुल जीरो होता है, जीरो के बराबर। डेल का मतलब होता है enthalpy, change in heat, enthalpy है, इसका मतलब क्या हो रहा है, चेंज इन हीट। इसके अंदर ऐसी न तो एब्जॉर्ब होती है, न एब्जॉर्ब होगा और नहीं तो रिलीज होगा, ठीक है। न तो हीट रिलीज होगा न तो एब्जॉर्ब होगा। ऐसी स्थिति में बिल्कुल सॉल्यूट और सॉल्वेंट <coughs> जितने ढंग से मिलना चाहिए दोनों कंबाइंड हो जाएँगे और कोई चेंजिंग नहीं आएगी उसके अंदर, ठीक है। जितना प्रेशर होना चाहिए उतना ही प्रेशर आएगा। मतलब जैसा कि हमने रेशियो में क्या बताया था कि 20 ग्राम और 60 ग्राम लेंगे और 80 ग्राम आता है, तो 80 ग्राम आना मतलब कि टोटल मास इतना आना या टोटल प्रेशर आना, ये RAULTS LAW को फॉलो करना हो रहा है। अगर उस मास को एडजस्ट हम लोग ऐड करके ला रहे हैं, जैसे, अ, 30 पास कर लिया, 30, अ, एच जी एम एम और 50 एच जी एम एम और एस 80 अगर आ रहा है टोटल प्रेशर, और 80 से अगर कम जा रहा है और ज़्यादा हो जा रहा है, तो ऐसी स्थिति में दोनों ही कंडीशन में RAULTS LAW को वो फॉलो नहीं कर रहा है, ठीक है। तो ये चीज़ समझ में आएगा कि सिंपल मेथड से ये ग्राफ एक RAULTS LAW के बन के आया। अब दो चीज़ होगी, जो जो सॉल्यूशन इस लॉ को फॉलो करेंगे, जो इस लाइन को ट्रेस करेंगे एग्जैक्ट इसी के ऊपर, उसको माना जाएगा कि RAULTS LAW को वो फॉलो कर रहे हैं, तो वो IDEAL SOLUTION है। लेकिन जो इस लाइन को फॉलो नहीं करेंगे, जो इस कंसेप्ट को फॉलो नहीं करेंगे, हम उसे क्या बोलेंगे, NON IDEAL SOLUTION बोलेंगे। Is that okay? NON IDEAL SOLUTION दो तरीके से हो सकते हैं। एक तो हो कि RAULTS LAW के, RAULTS LAW के जो ग्राफ है, RAULTS LAW का जो कंसेप्ट है, उससे वो positive deviation दे दे। positive deviation का मतलब क्या हो रहा है कि या तो आप 30 और 40 का एडिशन कर रहे हैं, मान लो कोई भी चीज़ ले ले रहे हैं, उसका प्रेशर अगर इतना H G M M, X H G M plus Y H G M, तो एक्स इंटू वाई या एक्स प्लस वाई जो भी आ रहा है, अमाउंट आ रहा है, तो मान लो कि 20 प्लस 30 कर रहे हैं और 50 आ रहा है, तो 50 से अगर 55 या 60 आ रहा है तो ये positive deviation हो गई, मतलब कि जितना चाहिए उससे ज़्यादा प्रेशर आ रहा है, ठीक है। और ये तब होता है, कब होगा बताते हैं। और एक तो तब हो सकती है जब negative deviation हो जाए, मतलब ऐड करने पर वहाँ कम जा रहा है, तो कमने पर निगेटिव और ज़्यादा होने पर positive deviation मानी जाती है, ठीक है। तो positive और negative deviation क्या होते हैं, कौन से सब्सटेंस शो करेंगे, नहीं करेंगे, क्यों करेंगे, देखते हैं। आप पहले इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। चलिए <clears throat> तो अब हम देखते हैं क्या NON IDEAL SOLUTION, ठीक है, NON IDEAL SOLUTION। तो आप साथ में लिखेंगे तो पहले कि NON IDEAL SOLUTION किसको कहते हैं, तो इसमें तो सीधा सा एक ही डेफिनेशन बनाएँगे आप, क्या कि दो टाइप्स ऑफ सॉल्यूशन है ना, NON IDEAL SOLUTION, NON IDEAL SOLUTION। तो इसमें क्या लिखेंगे कि those types of solution, Which does not, which does not follow क्या, रॉल्ट लॉ। कौन से लॉ को फॉलो नहीं करेगा? तो रॉल्ट लॉ को फॉलो नहीं करेगा, तो हम लोग उसको क्या कहेंगे, NON IDEAL SOLUTION। ठीक है, अब हम लोग NON IDEAL SOLUTION का देख लें, उसमें हम लोग देख लेते हैं negative deviation। तो लिख लेते हैं कि सॉल्यूशन सोज, सॉल्यूशन क्या, shows negative deviation from Raoult law, from Raoult law. Negative deviation show कर रहा है रॉल्ट लॉ का। तो negative deviation शो करने का क्या प्रॉब्लम क्या है, मतलब कंडीशन क्या क्या हो रहा है, कैसे क्यों करता है। तो देखो, आ, सबसे पहले हम क्या करते हैं ना कि एक सॉल्यूशन ले लेते हैं। देखो ठीक से समझो इस बात को, हम क्या करते हैं ना कि एक सॉल्यूशन ले लेते हैं। अब इस सॉल्यूशन के अंदर जो है वो दोनों का मॉलिक्यूल्स है। किसके किसके मॉलिक्यूल्स हैं, ए बी ए बी और ए का मॉलिक्यूल्स है, सबका मॉलिक्यूल्स है ना, ए बी दोनों का मॉलिक्यूल्स मिला हुआ है। अब ये दोनों का मॉलिक्यूल्स मिला हुआ है, लेकिन अगर, अगर ये इंडिपेंडेंट होता, मतलब कि अभी मिक्स नहीं होता, अलग-अलग दोनों होता, सॉल्यूट अलग होते और सॉल्वेंट अलग होते, तो सॉल्यूट के जो पार्टिकल्स हैं वो एक दूसरे से एक फोर्स से अट्रैक्टेड होते हैं, इंटरेक्टेड होते हैं, और सॉल्वेंट के भी मॉलिक्यूल्स जो होते हैं वो एक अपने ही इंटरमॉलिक्यूलर फोर्सेस से अट्रैक्टेड होते हैं। तो जब मान लो सॉल्यूट को और सॉल्वेंट को मिलाते हैं और जब फोर्स ऑफ अट्रैक्शन और ज़्यादा बढ़ जाता है, क्या लिखे हम कि force of attraction is increases, is increases, then जब फोर्स बढ़ जाएगा तो एनर्जी ज़्यादा कंज्यूम करेगा ब्रेक करने में, बॉन्डिंग को, समझ में आ रहा है ना, बॉन्ड को ब्रेक करने में और ज़्यादा एनर्जी कंज्यूम करेगा। तो ऐसी स्थिति में फोर्स ऑफ क्या लिखना है हमें, if a force of attraction is increases then amount of energy is also increases, also <clears throat> increases. So vapour pressure is decreases, is what Babu, decreases. तो यहाँ पर वैसी स्थिति में तुम सोच के देखो, जब बॉयल करेगा तो क्या यहाँ प्रेशर उतना मिल पाएगा? नहीं मिल पाएगा। समझ में आ रहा है ना। देखो ए जब इंडिपेंडेंट मतलब बिल्कुल अब फ्री था, बी जब बिल्कुल, बिल्कुल फ्री था, तब जो इसका प्रेशर आ रहा था वो कंसिडर कर लेते हैं। अब दोनों को मिला देते हैं तो अगर बॉन्डिंग और ज़्यादा स्ट्रांग हो रही है तो प्रेशर ऐसी स्थिति में कम जाएगी। क्यों प्रेशर कमेगी? क्योंकि बॉन्डिंग को क्लीवेज करने में ज़्यादा एनर्जी लग रहा है। तो जो सफिशियंट अमाउंट ए और बी को तोड़ने में उस समय लगा रहे थे, वो दोनों एनर्जी को ऐड करके उतना ही इक्वल अमाउंट में अगर एनर्जी लगा के उसके ब्रेक करोगे, फोर्स ऑफ अट्रैक्शन ज़्यादा हो रही है, तो ऐसी स्थिति में एनर्जी ज़्यादा कंज्यूम करना देना होगा। और अगर उतना ही एनर्जी देते हो तो ऐसी स्थिति में प्रेशर कम जाएगा, क्योंकि उतना प्रेशर बना नहीं पाएगा, क्योंकि वेपर उतना ऊपर की ओर स्केप नहीं कर रहा है। Molecules is does not expect इसके, है ना, मॉलिक्यूल्स आर डजंट एस्केप्स, ठीक है ना। तो वेपर प्रेशर भी कम जाएगा, तो वेपर प्रेशर कम जाएगा तो क्या क्या हो सकता है, तो देखो पी ए इज क्या हो जाएगा बताओ, प्रेशर कम रहा है तो पी ए इज जो है ना वो डज नॉट इक्वल टू, है ना, डज नॉट इक्वल टू बन जाएगा रिलेशन में क्या, किसके, P naught A into X A. तो पी वी भी क्या हो जाएगा, does not equal to P V into X B. X B का मतलब मोल फ्रैक्शन, तो टोटल प्रेशर भी क्या हो जाएगा, does not equal to P naught A into X A plus P naught B into X B, ठीक है। अब ये डज नॉट इक्वल है, ठीक है ना, इक्वल नहीं है, तो क्या है फिर, जब इक्वल नहीं है तो, तो इक्वल नहीं है तो पीटी जो है वो स्मॉलर है किससे, P naught A X A plus P naught B X B से। तो स्मॉलर है तो इसका ग्राफ कैसे बन जाएगा, देखो यहाँ ये इस तरीके से है। तो आपको हमने बताया था, यहाँ बताएंगे एक्स क्या होगा जीरो और एक्स भी कितना शो करेगा वन। तो यहाँ से मान लो कि हम एक ऐसे ले लिए, ये पी ए प्रेशर पर है, ठीक है। अब यहाँ एक्स ए बराबर वन मोल शो करेगा, ठीक है, और एक्स बी यहाँ जीरो शो करेगा। अब यहाँ से मान लो कि हम एक प्रेशर यहाँ ले लेते हैं, ये पी बी पे आ गया, ठीक है। और ये दोनों, ये किसका है बताओ, तो ये हो जाएगा इसका P A is a smaller than, total pressure जो है वो सॉल्यूट का वो स्मॉल होगा किससे, तो P naught A into X A से, और यहाँ पी बी भी स्मॉल होगा किससे, P naught B into X B से, ठीक है। और टोटल प्रेशर का जो है ना वो ये आ गया यहाँ ऐसे, पी नॉट पी आपका हो गया total P naught A into X A plus P naught B into X B. P naught थोड़ा ब्लर हो गया, इसको ऐसे कर देते, ठीक है। तो अब देखो ध्यान से समझो इस ग्राफ को, ये चीज़ें हमने बनाया नॉन आइडियल का, केवल नॉन आइडियल का। अब क्या है कि ये मान लो, जैसे इसको ठीक से समझो, देखो अब ये जो बनाया गया है ये नॉन आइडियल का बनाया गया है, तो आइडियल पे अगर रखे हो, रखोगे इसको तो ये अगर ग्राफ जो है ना ये इस तरीके से शो करेगा, ठीक है, ठीक से समझो, ये ग्राफ जो है नीचे की ओर शो करेगा, ये ग्राफ यहाँ से नीचे की ओर शो करेगा ऐसे, सॉरी, और ये जो है वो यहाँ से शो करेगा। ऐसा तो नहीं लग रहा कहीं कि सर जब आप ये बना ही दिए तो ये तो टोटल का बना दिए। अरे मेरे भाई इसको ठीक से समझो, ये मान, मान लो ऐसा, एज इफ मानो ऐसा कि ये जो है ना, ये, ये IDEAL का है, ये टोटल IDEAL का चल रहा है, तो ये IDEAL से जो ये नीचे शो कर रहा है तो ऐसी स्थिति में डाउन शो करेगा, ठीक है। IDEAL, IDEAL SOLUTION का जो ग्राफ था आप देखे थे, उस ग्राफ से नीचे की ओर शो करेगा, टोटल प्रेशर नीचे हो जाएगा, प्योर सब्सटेंस सॉल्यूट का नीचे हो जाएगा और प्योर सब्सटेंस सॉल्वेंट का भी नीचे होगा। नीचे होने का कारण क्या हो रहा है, देखो ठीक से समझना है। नीचे होने का कारण क्या है कि जो मॉलिक्यूल्स है वो स्ट्रांगली हेल्डेड है, और जब मॉलिक्यूल स्ट्रांगली हेल्डेड होंगे, जब मॉलिक्यूल्स स्ट्रांगली हेल्डेड होंगे तो ऐसे स्थिति में वेपर प्रेशर कम बनेगा। जब कम बनेगा तो इसके कम करेगा, प्रेशर कम कम होगा। तो ऐसी स्थिति में जो ये लॉ है, मान लो, मान लो ऐसा मान लो कि ये RAULT LAW का ग्राफ है, तो इस ग्राफ से जो डाउन शो कर रहा है ना, ये ग्राफ से जो डाउन शो कर रहा है, यही हो गया क्या, negative deviation. क्या हो गया, negative deviation. Is that okay? हालांकि बुक में ये चीज़ ऐसे नहीं लिखा है, ये चीज़ जो है ना इस पॉइंट पे ऐसे लिखा है, लेकिन याद रखेंगे कि ये RAULT LAW का ग्राफ है, ये डॉटेड लाइन जो है वो RAULT LAW का है, ये RAULT LAW का हो गया। और ये जो है ना, जो डाउनवर्ड हमने दिखाया है, ये NON IDEAL शो कर रहा है। ये क्या शो कर रहा है, NON IDEAL शो करेगा। Is that okay? आप इस, इसका एग्जाम्पल पूछता है, एग्जाम्पल हम यहाँ ब्रैकेट में बना के लिख दे रहे हैं। एग्जाम्पल में क्या होता है कि C H C L C L C L H और इसके साथ बॉन्डिंग पूछती है इसका, याद रखना ये, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और ये पूछता है कि कौन इसके साथ बनाता है, तो इसके साथ कीटोनिक्स है ग्रुप जो होता है ना, ये एक एग्जाम्पल याद रखिएगा कि ये जो है NON IDEAL, ये NON IDEAL शो करता है और negative deviation शो करता है, ये वाकई में प्रेशर को डिक्रीज कर देता है। Is that okay? इसका भी स्क्रीनशॉट लो। चलो इसके बाद हम देखते हैं NON IDEAL का positive deviation, कि positive deviation कैसे शो करेगा। ठीक है, NON IDEAL का positive deviation कैसे शो होगा और क्यों करेगा। तो देखो NON IDEAL का positive deviation क्या होती है, यहाँ लिख देते हैं क्या कि solution shows positive deviation from Raoult's law, Raoult's law, Raoult's law से positive deviation. तो सेम चीज यहाँ भी है, कंडीशन आपको पता होना चाहिए, हम आपको ऑलरेडी बना, बता चुके हैं। यहाँ positive शो कर रहा है तो positive क्या हो जाएगा, पी ए, यहाँ भी डज नॉट इक्वल टू किसके, P not A into X A.
P B does not equal to किसके, P naught B into X B. तो पी टी भी डज नॉट इक्वल टू किसके, P naught A into X A plus P naught B into X B. तो क्या कंडीशन आएगी भाई, जब इक्वल नहीं है तो कौन सी कंडीशन आ रही है, तो इसमें प्रेशर ज़्यादा हो जा रहा है। तो इसमें जो कंडीशन होती है वो ये होती है कि P A is greater than किसके, P naught A into X A mole fraction के, और पी बी भी ग्रेटर हो जाती है किससे, एक्स बी से। तो ये पी टोटल भी क्या हो जाएगी, ग्रेटर हो जाएगी P naught A X A plus P naught B into X B के। तो इसका ग्राफ कैसे बनाओगे, ये यही इसी चीज़ को तो यहाँ लिख दिया जाता है। अब देखो इसका कंसेप्ट समझो कि ये प्रेशर ज़्यादा क्यों होता है। देखो जब प्रेशर ज़्यादा क्यों होता है, जैसे मान लो कि नॉन डिजॉल्वेबल सब्सटेंस को, मतलब लाइक डिजॉल्व लाइक नहीं है, मतलब ऑलरेडी अंदर में ना इंटरनल फोर्सेस जो हैं वो वीक हैं, मतलब लोगों के अंदर जो है ना, जैसे जो भी मॉलिक्यूल डिजॉल्व हैं, दो लिक्विड्स जो डिजॉल्व हैं, वो ऑलरेडी <coughs> खुद ही से बहुत ज़्यादा प्रेशर एग्जर्ट कर रहे हैं, प्रेशर एग्जर्ट कर रहे हैं। ए खुद अपना प्रेशर, बी अपना खुद प्रेशर। अब दोनों को मिला दिए और मिलाने के बाद देख रहे हैं कि और हीट रिलीज कर दिया, एक्सोथर्मिक हो गया, मतलब हीट और रिलीज कर दिया, तो प्रेशर उसमें क्या हो जाती है, बढ़ जाती है। कब ऐसा हुआ, जब दोनों को मिलाया गया। तो ए और बी के मॉलिक्यूल्स को मिलाने के बाद अगर प्रेशर इंक्रीज कर जा रहा है, हालांकि हम लोग तो ऐसा बनाते नहीं, बस सेम टू सेम ऐड करके लिख देते हैं, क्योंकि हम लोग कंसिडर करते हैं कि हम जो बना रहे हैं IDEAL बना रहे हैं, पर हमने अभी अभी बताया कि IDEAL को जरूरी नहीं कि हमेशा हर कंडीशन में बने, NON IDEAL का भी कंडीशन होता है, ऐसा सिचुएशन हो सकता है कि वो NON IDEAL हो जाए, ठीक है। तो अब हम लोग समझेंगे इसको ग्राफ के माध्यम से कि कैसे ये शो करेगा, ठीक है। तो अभी मान लो हम एक्स ए ले लिए, अभी आपको बताया था X A is equal to, यहाँ एक्स ए कितना होगा, जीरो होगा, और यहाँ एक्स ए कितना मिलेगा, वन। अब इसका प्रेशर चेक कर ले सबसे पहले यहाँ पी वन पे, है ना, पी ए कर लेते हैं इसको, कोई दिक्कत नहीं। तो ये IDEAL का है, ये IDEAL का चल रहा है, ठीक है ना, याद रखना इस बात को। अब मान लो कि यहाँ से एक हम ऐसे ले लेते हैं यहाँ, है ना, और ये हो गया पी वी का, और यहाँ एक्स बी कितना हो जाएगा, वन, और एक्स बी यहाँ, यहाँ कितना हो जाएगा, जीरो। एक्स बी यहाँ जीरो ही होगा, चूंकि यहाँ तो अभी मोल फ्रैक्शन यहाँ कुछ है ही नहीं, जब बढ़ रहा है धीरे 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 मोल फ्रैक्शन यहाँ इस प्रेशर पे आया तब ना मोल फ्रैक्शन मिलेगा, जाहिर सी बात है। तो अब ये टोटल प्रेशर ये इतना हो गया। तो ये जो ग्राफ देख रहे हो ना, ये IDEAL का है, ये IDEAL का फिलहाल है। अब क्या होगा कि NON IDEAL में यही चीज़ ना ऊपर की ओर ऐसे शो कर देगा। अगर ये इस, इस लाइन को अगर ट्रेस करते हुए चलता टोटल सॉल्यूशन के अंदर, ये सॉल्यूशन जैसे मान लो है, और इस सॉल्यूशन में जो भी मॉलिक्यूल्स थे और इस मॉलिक्यूल्स के द्वारा जो लगाया गया जो प्रेशर होता ए बी ए बी ए, तो इस टोटल मॉलिक्यूल्स के द्वारा जो लगाया गया इसके ऊपर प्रेशर था, इस प्रेशर, अगर ये प्रेशर इसी लाइन को ट्रेस कर जाता IDEAL हो जाता, लेकिन इससे ज़्यादा प्रेशर एग्जर्ट कर रहा है, क्योंकि मॉलिक्यूल्स जो होंगे, मॉलिक्यूल्स आर escapes more, है ना, so vapour pressure, vapour pressure are increases, है ना। ज़्यादा प्रेशर बढ़ जाएगा तो प्रेशर ज़्यादा बढ़ जाएगा तो पॉजिटिव मतलब ऊपर की ओर ऐसे डेविएशन शो करेगा। अब एक ये है तो इस, इसका भी देखो ये, ये जो एक्स बी का ले रहे हो ये भी पॉजिटिव डेविएशन शो करेगा और ये भी ऐसे पॉजिटिव डेविएशन शो करेगा, ठीक है। तो ये पॉजिटिव डेविएशन जो रॉल्ट लॉ के ग्राफ का जो ग्राफ के ऊपर जो शो करेगा पॉजिटिव डेविएशन हो जाएगा, नीचे शो करेगा तो निगेटिव डेविएशन होगा। Is that okay? Positive deviation क्यों, <clears throat> क्यों शो करता है? क्योंकि मॉलिक्यूल्स वहां ज्यादा से ज्यादा स्केप करते हैं। जब मॉलिक्यूल्स ज्यादा स्केप करेंगे तो जाहिर सी बात है वेपर प्रेशर बढ़ जाएगा। अब दो ऐसे सब्सटेंस को मिला दिए हो, जैसे मैं देखो वाटर को और वाटर के साथ मिला दिए हो तुम टॉल्यून को, है ना, C six, C six H five C H three को। अब ये दोनों घुलने का आपस में डिजॉल्व होने का नाम ही नहीं ले रहा है। अब ये दोनों ऐसे चीज़ है, मिलाओगे, मिलने के बाद ये दोनों पहले ही से आपस में ऐसे कर रहा है, एक दूसरे को घुर रहा है। अब मिला दिए और ज़्यादा प्रेशर बढ़ा दिया अंदर में, तो और ज़्यादा प्रेशर बढ़ाएगा तो जाहिर सी बात है कि प्रेशर और ज़्यादा अंदर में इंक्रीज कर रहा है। एक तो ऑलरेडी इसका अपना अपना प्रेशर, फिर मिलाने के बाद का प्रेशर और ज़्यादा हो गया, तो ज़्यादा वाले प्रेशर में ऐसे हम लोग ये दिखा देते हैं, ठीक है। अब रही बात दिखाने की, तो आप ऐसे कर देंगे, इसमें ये टोटल प्रेशर था तो लिख देंगे पी नॉट, सॉरी क्या लिख देंगे, P total is greater than, किससे ग्रेटर देन, तो P naught A X A plus P naught B X B से टोटल जो सम करेंगे उससे ज़्यादा। अब ये कुछ नहीं है, ऐसा मत सोच लेना कि ये भी कुछ घेर उड़ दिए सर तो ये भी कुछ कंसेप्ट है, ऐसा नहीं है, सॉरी ये गलती से हो गया, है ना। तो इससे ये जो रॉल्ट लॉ का जो ग्राफ नॉर्मल है उस नॉर्मल से ज़्यादा का शो करना पॉजिटिव होगा। Is that okay? इसका भी स्क्रीनशॉट ले लो। तो इस लेक्चर के अंदर आपने दो ही चीज़ को जाना है, एक पॉजिटिव डेविएशन, दूसरा निगेटिव डेविएशन। और एक मेन जो कंसेप्ट था वो हमारा रॉल्ट लॉ था, रॉल्ट लॉ का ग्राफ था। तो इसमें जो तीन ही चीज़ मुख्य रूप से कह लो तो मेन है कि रॉल्ट लॉ और रॉल्ट लॉ का ग्राफ, है ना, रॉल्ट लॉ का कंसेप्ट क्या कहता है ऑलरेडी हमने पढ़ाया। और ऐसे भी इस वीडियो के लिंक जो डिस्क्रिप्शन है उसमें उसका लिंक दिया हुआ है, वहाँ से देखो, वहाँ और भी अच्छे से बताया हुआ है, उस पर कैलकुलेशन भी किया हुआ है ना। और ये तो आप देखें, आपको आई होप कि आपको समझ आ ही गया होगा, है ना। तो आप इसका भी रिवीजन करेंगे और जल्दी हम लोग मिलेंगे नेक्स्ट लेक्चर के अंदर में, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट और बहुत ही ये जो टॉपिक वगैरह कंसेप्ट है, बहुत ही ये बोर्ड वगैरह में भी पूछता भी है, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।